हिमाचल पत परिवहन निगम मंत्री विक्रम ठाकुन ने रविवार को शिम्ला के अंतर राजे बस अड़े से शिम्ला चंडिकर वॉल्वो बस को हरी जंडि दिकाकर रवाना किया वही नए साल पर जन्वरी के पहले हफ़ते में शिम्ला से कठड़ा के लिए भी वॉल्वो बस सेवा शुरू करने की तैयारी की गई है शिम्ला से बुलासपूर घुमारवी भोटा हमेरपूर कांगरा पठान कोर से जम्मू होते हुए वॉल्वो कठड़ा पहुंचेगी परिवहन मंत्री विक्रम ठाकू नए शिम्ला के अंतर राजे बस अटे से शिम्ला चंडिकर वॉल्वो बस को हरी जंटी दिकाखर रवाना किया हिमाचल पत परिवहन निगम द्वारा इस नई पहल की खास बात ये है कि वॉल्वो की किराए में यात्यों को पहले महीने में करीब 35 फिसदी की छूट दी जाएगी 25 फिसदी ओफ सीजन डिसकाउंट के साथ पहले महीने में 10 फिसदी प्रोमोशन डिसकाउंट देने का फैसला लिया गया है वहीं इस सफसर पर परिवहन मंत्री विक्रम ठाकू ने कहा कि आने वाले समय में जल्द ही शिम्ला से कट्रा के लिए भी सस्ते धरों पर प्रदेश की जनता वॉल्वो बस का लाव उठा सकेगी विक्रम ठाकू ने कहा कि जिस तरह से अन्य राजियों में हिमाशल पत परिवहन निगम की अपनी पहचान है उसके चलते आने वाले समय में इस तरह की अन्य बसें भी अन्य राजियों में भीचु जाएगी यहां से हमने एरपोर्ट चंडिगड के लिए चलाई है मैं इसके लिए विवाग को बढ़ाई देता हूँ एक अच्छी पहल है आने वाले दिनों में मैं यह भी आपको पताना चाहता हूँ कि हम कटड़ा के लिए भी इसी परकार से जो बस है उसको चलाएगे और भाया हम होती है यह आप यह कह सकते हैं कि लेटेस्ट मोडनाइज वोलवो है और मुझे ऐसा लगता लोगों की वैसे भी प्रसंद रहती है अधर स्टेट्स के अंदर हिमाचल पत्पर विहन निगम का एक नाम है लोग इसको प्रैफर करते हैं मुझे ऐसा लगता है कि इसका काफी सब्सक्राइब करते हैं उनकी गाड़ियों को बॉंड करते हैं जैसे जैसे हम लोग करोना से उबर रहे हैं निश्ची तोर पे और ज्यादा काम ही छेतर के अंदर हम लोग करें हैं परता विशा है कि हिमाचल प्रदेश में आदनी शीरेंदर मोधी जी हमारे चार वर्ष शीर जैराम ठाकुर जी की सरकार के पूरे होने पर आ रहे हैं और उसी दिन द्योग विवाग वहाँ पे सेकेंड ग्रोन बेकिंग जो लगबग 27,000 करोड पे की बनती है उसका वहाँ पे वो ग्रोन बेकिंग भी करेंगे और हम सब लोगों को उनका शीरबाद मिलेगा बहुत अच्छी त्यारियां हुई हैं जो टार्गेट्स हमने पूरे हिमाचल प्रदेश में दिये हैं उससे कहीं ज्यादा लोग वहाँ पे आ रहे हैं जो फर्स ग्रोन बेकिंग हुई है यह उससे बड़ी ग्रोन बेकिंग है और मुझे लगता है कि हमाचल प्रदेश के नोजवान को इसका फाइदा हुई